सुप्रभात विद्यार्थियों, आज हम मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित कविता कैकेयी का अनुताप की आगे की पंक्तियां पढ़ना शुरू करेंगे। थी सनक्षत्र शशि निशा ओस टपकाती, रोती थी नीरव सभा हृदय थपकाती, उल्का सी रानी दिशा दीप्त करती थी। सनक्षत्र अर्थात तारों सहित, शशि निशा अर्थात चांदनी से भरी रात, उल्का अर्थात टूटे हुए तारे की तरह चमकना। थी सनक्षत्र शशि निशा ओस टपकाती। कवि कहते हैं कि रात्रि खामोश थी और उस खामोश रात्रि में चांद और सितारे भी कैकेयी की दशा देखकर रो रहे थे, अर्थात उनसे ओस टपक रही थी। रोती थी नीरव सभा हृदय थपकाती। कवि कहते हैं कि नीचे धरती पर खामोश सभा मन ही मन रो रही थी और हृदय को तसल्ली दे रही थी कि कैकेयी का ऐसा पश्चाताप देखकर अब राम अवश्य मान जाएंगे और उन सबके साथ अयोध्या वापस लौट जाएंगे। उल्का सी रानी दिशा दीप्त करती थी। कवि कहते हैं कि पश्चाताप की अग्नि में मशाल की तरह जलती हुई रानी चारों दिशाओं को रोशन कर रही थी, यानी चारों दिशाओं के लोग अब रानी के पश्चाताप को देखकर उसे माफ कर रहे थे। इन पंक्तियों में कैकेयी के पश्चाताप की चरम सीमा दिखाने के लिए कवि ने आसपास के वातावरण तथा प्रकृति का सहारा लिया है। निशा ओस टपकाती में प्रकृति का मानवीकरण किया गया है। उल्का सी रानी में उपमा अलंकार का प्रयोग हुआ है। टपकाती और थपकाती में सुंदर तुकबंदी है। भाषा भावपूर्ण है। सब में भय विस्मय और खेद भरती थी, क्या कर सकती थी मरी मंथरा दासी, मेरा ही मन रह सका न निज विश्वासी। जल पंजर गत अब अरे अधीरे अभागे, वे ज्वलित भाव थे स्वयं तुझी में जागे। पर था केवल क्या ज्वलित भाव ही मन में, कुछ शेष बचा था कुछ न और इस जन में। कुछ मूल्य नहीं वात्सल्य मात्र क्या तेरा, पर आज अन्य सा हुआ वत्स भी मेरा। सब में भय विस्मय और खेद भरती थी। इन पंक्तियों में बताया गया है कि कैकेयी का पश्चाताप इतना तीव्र था कि वहां उपस्थित सभी लोगों के मन में डर, हैरानगी और दुख की भावना पैदा हो रही थी।
डर इस बात का था कि शायद रामचंद्र जी कैकेयी को क्षमा न करें और हैरानगी इस बात की थी कि राम को कठोरता से वनवास दिलाने वाली कैकेयी अब पश्चाताप की अग्नि में जल रही थी। और दुख इस बात का था कि अगर कैकेयी को ऐसा करना ही था तो फिर ऐसी स्थिति पैदा ही क्यों की कि स्वयं रामचंद्र जी को वन जाना पड़ा। क्या कर सकती थी मरी मंथरा दासी, मेरा ही मन रह सका न निज विश्वासी। पश्चाताप की अग्नि में जलती हुई कैकेयी सारा दोष अपने ऊपर लेती है और मंथरा को दोष मुक्त करते हुए कहती है कि मरी मंथरा दासी भला क्या कर सकती थी, असल में उसका ही मन उसके विश्वास में न था। मंथरा तो छोटे परिवेश में रहने वाली दासी थी, उसकी विचारधारा तो छोटी थी, परंतु कैकेयी रानी थी, उसकी विचारधारा तो उच्च कोटि की थी। इसलिए कैकेयी मानती है कि राम से ईर्ष्या रखने वाले भाव स्वयं उसी के मन में ही उत्पन्न हुए थे। जल पंजर गत अब अरे अधीरे अभागे, वे ज्वलित भाव थे स्वयं तुझी में जागे। पर था केवल क्या ज्वलित भाव ही मन में, कुछ शेष बचा था कुछ न और इस जन में। अब कैकेयी अपने आप को कोसते हुए कहती है कि हड्डियों के पिंजरे में बंद उसका अभागा तथा बेचैन हृदय अब जलता रहे। कैकेयी सोचती है कि राजा दशरथ से वर मांगते समय उसके मन में क्या केवल ईर्ष्या वाले भाव ही थे? क्या उस समय कैकेयी के भीतर अच्छे भाव पूरी तरह से समाप्त हो गए थे? कुछ मूल्य नहीं वात्सल्य मात्र क्या तेरा, पर आज अन्य सा हुआ वत्स भी मेरा। कैकेयी अपने किए पर पश्चाताप करते हुए कहती है कि आज उसकी ममता का भी कोई मूल्य नहीं रहा। आज तो उसका अपना बेटा भी पराया सा हो गया है। उसके दुष्कर्मों के कारण उसका पुत्र भरत भी उसे कोस रहा है और पराया सा व्यवहार कर रहा है। इन पंक्तियों में कैकेयी का आत्मचिंतन बताया गया है और मंथरा को दोषमुक्त करने का प्रयास किया गया है। भाषा आत्मग्लानि से भरी हुई है। अरे अधीर अभागे में अवर्ण की आवृत्ति से अनुप्रास अलंकार है। अन्य सा हुआ वत्स भी मेरा में उपमा अलंकार है। तेरा मेरा और अभागे जागे में सुंदर तुकबंदी है। कैकेयी का अपने कुविचारों पर पश्चाताप बताया गया है। मंथरा को दोष मुक्त कर मैथिली शरण गुप्त जी अपने उद्देश्य नारी जगत का उत्थान में सफल रहे हैं।